करक राशिवालो अप सभी के जीवन को बदल कर रख देगा दरसल दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बताते हैं कि आप सभी के घर में एक देवता पधारने वाले हैं आज शाम से और यह देवता पिछले कई सालों से आप सभी के जीवन में अपनी नजर बनाई रखे हैं और यह देवता आपको कुछ देना चाहता है और इसके बदले में आपसे एक चीज मांगता भी है आप इसे पिछले समय नजर अंदाज भी किये हैं लेकिन दोस्तों अब भूल कर भी इसे नजर अंदाज मत करना और यह देवता जो चीज आपसे मांग रहा है उसे दे देना नहीं तो जीवन भर पच्छताओगे बेटा क्योंकि भगवान से बड़ा कोई नहीं है इसलिए आज के इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखना नहीं तो भगवान क्रोधित हो जाएगा या देवता कौन है और आपसे क्या चीज मांग रहा है शादी बाद वीडियो में विस्तार से बताईए बस आप इसे अंत तक ध्यान से देखिएगा वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी मातारानी के सच्चे भक्त हैं वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से सच्चे हरदय भाव से जय मातादी पांच बार लिख दीजिएगा मातारानी का सीधा आशीरवाद आप सभी को प्राप्त होगा यह एक देवता शाम पांच पचपन बजे के बाद आपके घर में आने वाले हैं और यह दोनों देवता आपसे किसी चीज की मांग कर रही हैं अब यदि आपने इनकी मांग को नहीं समझा और यह जो मांग रहे हैं उसे आपने नहीं दिया यह दोनों देवता आपसे पूरी तरह से नाराज हो जाएंगे और इनका करो आपके उपर टूट पड़ी का अब प्यारे दोस्तों ध्यान से समझो यह देवता पिछले नौ वर्षों से आपकी रक्षा कर रहे हैं और समय समय पर यह आपके पास आते हैं लेकिन आपको इनके बारे में कुछ भी ज्यान नहीं है लेकिन अब आपके पास एक आखरी मौका है अगले तीन दिनों में एक विशेश प्रयोग के दोरान यह दोनों देवता आपके घर में फिर से आएंगे और इनके आने के कुछ बड़े संकेत भी होंगे अब आपकी कुल देवी या फिर आपकी पित्र देवता ने ही ए हैं आपके लिए आपके उधार के लिए आपके पास भीजा है अब ऐसे में यदि आपने इन संकेतों को नहीं समझा और इन्हें नहीं पहचान पाए यह आपसे भयंकर नाराज भी हो सकती है और एक बार यह आपसे नाराज हो गए तो फिर ना केवल यह देवता का क्रोध बलकि आपके पित्र देवता और आपके कुल देवी या देवता का क्रोध भी आपके उपर पड़ेगा लेकिन यदि एक बार यह आपसे प्रसन्न हो गए तो फिर यह आपको हो सब कुछ दे सकते हैं जिसके लिए आप अब तक तड़प रहे थे, आपकी जिंदगी धर्ती पर ही स्वर्ग के समान सुन्दर बना देंगे। अब चाहे आपको करोडों की दौलत चाहिए हो, वह करोडों की दौलत भी आपको देंगे। चाहे करजे से मुक्ति चाहिए हो, काम धंधा व्यापार में उन्नती चाहिए हो, तो उन्नती आपको देखे करजे से मुक्ति देंगे। चाहे संतान सुख चाहिए या फिर किसी का प्रेम पाना हो, किसी से विवाह करना हो, तो आपका विवाह भी करवाएंगे। आपको इसी का प्रेम ही चल पाएंगे, यानि कि हर वह बात जो आप चाहते हैं, आपको ला कर देंगे, लेकिन इनको पसंद कर पाना इतना आसान नहीं है, इसके लिए इन्हें समझना जरूरी है कि कौन देवता है और इन्हें कैसे पसंद करना है, इसके लिए कुछ जरूरी उपाय करनी है, और इनकी जो जरूरी दो मांगे हैं, उन्हें भी आपको पूरी करनी है, यदि आप इनकी मांग पूरी कर देते हैं, कुछ जरूरी उपाय कर लेते हैं, और उन उपायों को सही समय से, सही विधिविधान के साथ, नियम के साथ कर लेते हैं, तो यह देवता 100% आप से प्रसन्न हो जाएंगे और आपके घर में ही हमेशा हमेशा के लिए ठहर जाएंगे और आपके जीवन में हर उस चीज को लाकर आपको देंगे जो आप चाहते हैं आज की यह ज्योतिश कार्यक्रम आपके जीवन का सबसे शानदार जोतिश कार्यक्रम होने जा रहा है क्योंकि इस जोतिश कार्यक्रम में हम आपको इन देवताओं के बारे में पूरी जानकारी देंगे और इन्हें कैसे प्रश्न करना है कौन से वह कार्य हैं कौन से उपाएं हैं जो आपको करनी है इसके बारे में सारी जानकारी विस्तार से बताएं बस आपको करना यह है कि इस जोतिश कार्यकरम को पूरा देखना है प्रिये मित्रों यदि आप जोतिश कार्यकरम को पूरा नहीं देखेंगे या इसमें बताई गई बातों को हलके में लेंगे या मजाक समझ कर आगे बढ़ जाएंगे तो आप अपना पैर ही कुलहाडी पर मार लेंगे क्योंकि प्यारे दोस्तों, हमें पता है फिर आप अंजाने में कोई ऐसा कार्य करेंगे कुछ ऐसी गलतियां करेंगे, जिनसे की यह दोनों ही बता नाराज हो जाएंगे और आपके उपर अपना क्रोध बरसाने लगेंगे प्रिये मित्रों, अब चाहे आप यह कार्य गलती से ही करेगा लेकिन गलती से भी किया गया कार्य का नतीजा तो गलत निकलेगा ही जैसे बिजली के तार को आप चाहे गलती से छुए या जान बूज कर छोड़ें करंट तो आपको लगेगा ही लगेगा ठीक इसी प्रकार यह दोनों देवता इतने तीवर हैं कि यदि यह आप से नाराज हुए तो यह आपको सजा देंगे ही देंगे फिर चाहे आपने गलती से इन्हें नाराज किया या चारभुजा किया कोई फर्क नहीं पड़ता है तो ऐसे ही मैं आपको यह जोतिश कारेक्रम देखना बहुत अधिक आवश्यक है प्रियमित्र बहुत महनत से बहुत ज्यान एकत्रित करने के बाद शास्त्रों के अधियन के बाद और फूड जोतिशियों और गणितीय आकलन करने के बाद इस तरह के जोतिश कारेक्रम बनाये जाते हैं इस जोतिश कारेक्रम को बनाने में हमने हमारी टीम के साथ दिन रात महनत करके ग्यान की बातें एकत्रित की है और आपके शिविर में चल रही PCS ग्रह योगों के अनुसार बिल्कुल सटीक जानकारी और सटीक राशिफल देने की पूरी कोशिश की है तो अब ऐसे में आपको इतना महत्वपूर्ण जोतिश कार्यक्रम बिल्कुल भी मिस नहीं करना है और इसे पूरा देखना है तभी आपके जीवन में कुछ भी बदलावाएंगे वरना सब कुछ जोका क्यूं रहेगा और आपको वह कभी भी हासिल नहीं हो पाएगा जिसके आप सचमुच में लायक हैं तो चलिए आज के इस विशेश और जीवन को बदलने वाली ज्यान वर्धक जोतिश कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं लेकिन इससे पहले हम चाहेंगे कि माता रानी को आभार अवश्य व्यक्त करें इसलिए कमेंट बॉक्स में एक बार नहीं तीन बार लिखना जैमा दुर्गा कृपा करो ठीक इसी प्रकार आप हो कमेंट में एउम नमः शिवाय भी अवश्य लिखना है क्योंकि अब सावन का समय नजदीक आ रहा है और हमें होली बाबा की शरण में जाना ही होगा क्योंकि एक भोले बाबा ही ऐसे हैं जो किसी के भी भाग्य में लिखे को भी पलटने की शक्ती रखते हैं यानि कि मैं तक कठिन गोपाल के मंत्र महामुनी विश्व विद्यालय के तो अब भोले बाबा का समय आ रहा अली बाबा मृत्यू लोक में निवास करेंगे तो उनका भी आभार हमें व्यक्त करना ही होगा इसी के साथ साथ प्रिय बंधूओं यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटे का निशान है उसे भी अवश्य तबाही थे इस चैनल में जो भी घ्यान की बातें बताई जाती हैं पूर्ण रूप से मातारानी की सेवा में समर्पित होती हैं तो जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आप हमारे और मातारानी के दिव्वे परिवार के सदस्य बन जाएंगे और आपके उपर अपनी आप मातारानी की छाया और उनकी कृपा आजाएगी क्योंकि आप परिवार के सदस्य बन चुके हैं तो चलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए फिर आगे बढ़ते हैं प्यारे दोस्तों सत्य से मीठा दुनिया का कोई फल नहीं और जूट कितना भी बोलो उसका कोई हल नहीं वही सिर्फ आपको और अधिक भूल जाएगा ही तो भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहते हैं कि अर्जुन मैं किसी का भाग की नहीं बनाता और ना ही मैं किसी के कर्मों का फल उसे देता हूँ यह तो आप स्वयम ही हैं जो अपने कर्म से अपने भाग्य का निर्मान करते हैं इसलिए धैरे रखिए और इंतजार करिए सही समय आने पर आपको वह सब कुछ मिल जाएगा इसके लिए आपने मेहनत की है प्रयास की है तुम्हें बस यही याद रखना होगा कि किस्मत आपको धोखा दे सकती है लेकिन आपकी मेहनत है और आपका इंतजार आपको कभी धोखा नहीं देता है इसलिए कहा जाता है कि सब्र का फल बहुत मीठा होता है तो प्यारे दोस्तों आप बहुत ही भाग्यवान हैं कि यह दोनों देवता आपके जीवन में आपके घर में आने वाले हैं और आपके जीवन को खुशियों से भरने वाले प्रिये बंधुओं ध्यान से समझो जब कोई दैवी ये शक्ती या देवी या देवता किसी के घर जाते हैं उसके जीवन में प्रवेश करते हैं तो इसके पीछे उनका कोई न कोई बड़ा मकसद अवश्य होता है और जब तक उनका वह मकसद पूरा नहीं हो जाता है तब तक विधिबता बार-बार आपके जीवन में आते रहते हैं और आपको संकेत देते रहते हैं अब ऐसा नहीं देवता ने स्वयम ही आपके घर में आने को चुना है आपके ही किये गए कुछ ऐसे कर्म है कुछ ऐसी क्रियाएं हैं जिनसे वे प्रसन्न हुए हैं और आपके भाग्य को बदलने के लिए यह आपके जीवन में आपके घर में आना उन्होंने चुना है तो अब आपके मन में यह प्रशन तो उठ सकता है कि आखिर हमने ऐसा कौन सा कार्य कर दिया जिससे कि देवी देवता स्वयम आने के लिए तयार हो गए और जीवन को बदलने का बीड़ा उन्होंने उठा लिया है। तो प्यारे दोस्तों, हम आपको बताएं कि पिछले कुछ समय से यह कहे कि लंबे समय से आप बड़ी ही दुख और तकलीफ हो से गुजर रहे हैं। कुछ समस्याएं तो आपके जीवन में ऐसी हैं जिनका हल निकाल पाना लगभग नामुम्किन है। और आप लगातार लोगों के धोखे अपमान और तिरसकार के भी शिकार होते रहे हैं। लोग अकसर आपके साथ ऐसा करते हैं कि मतलब होता है तो आपके नजदीक आते हैं और आपसे अपना काम निकल जाने के बाद पीछे मुड़ कर भी नहीं देखते हैं। आपको भूल ही जाते हैं और यह लोग कोई पढ़ाई नहीं है आपकी अपनी है और ऐसी अपनी है जिनके बारे में आप ऐसा कभी सोच भी नहीं सकते थे तो जब आपने इन लोगों की ऐसी चेहरे देखे ऐसे बरताव को देखा तो आप बहुत अधिक दुखी हो गए अब हम आपको बता दें कि पूरी राशे चक्कर में आप एक मात्र ऐसी राशे है जो अपने दिल से ज्यादा सोचते हैं दिमाग से कब सोचते हैं खास्तोर से जब अपने रिष्टे नाथों की और अपनों की खुशी की बात आती है तो आप हमेशा बस एक ही कोशिश में रहते हैं कि जो आपकी अपनी हैं आप से जुड़े हुए लोग हैं वह हमेशा हसते और मुस्कुराते रहें कहने का मतलब यह है कि आपके दिल का भोला भालापन आपकी नेक और सच्ची नियत और लगातार आपके दिल के दुखने को या यूं कहें कि लगातार आपकी अंतरमन को हो रहे कष्ट को हिंदू देवताओं ने देख लिया है अब हम आपको यहाँ पर बता दें कि आप भगवान की पूजा पाठ करते हैं और आपकी पूजा पाठ करने का तरीका थोड़ा दूसरों से अलग है। आप जब भगवान की पूजा पाठ करते हैं तो आप भगवान को पित सचे मन से याद करते हैं। खिली उड़ाएंगे। इसलिए आप अब अपने मन की बातें दुनियादारी के लोगों को नहीं बताते हैं। सीधे भगवान को बताते हैं और एक बात याद रखना कि जो लोग श्री भगवान से जुड़ने की कोशिश करते हैं, उनके मन से अपने मन को मिलाने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोग भगवान को बहुत अधिक सक्रिय होते हैं। ‫अब पिछले कुछ समय से आप के साथ यह हो रहा। आपकी भगति मान से कधिक हो रही है। दिखावे बाजी की बाहरी भौतिक भरती कब हो रही है। आप मन ही मन में भगवान का सुमिरन खूब करते हैं। मन ही मन भगवान की भक्ति करते हैं भी सकता है उपर से आप बिलकुल भी कुछ भी ना दिखाए लेकिन आपका अंतरमन भगवान से लगातार चड़ा रहता है अब यह सारी जो संकित हैं ये एक सच्चे साधक, सच्चे इंसान और सच्चे भक्तों के संगीत होती है और इन ही संकेतों को भगवान हर एक भक्तों के मन में देखना चाहते हैं तो कहने का मतलब ये हुआ कि अब आपकी भक्ति भगवान के प्रति प्रेम धर्म के प्रति भाव आपका इतना गहरा हो चुका है कि अब भगवान ने खुद यह निर्णे लिया कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्त किया जाए अब प्यारे दोस्तों ऐसा नहीं है कि आपने सारे कार्य अच्छे ही किये हैं अंजानी में ही सही लेकिन आपने कुछ बड़ी गलतियां भी की है और उन गलतियों की आपने सजा भी पाई है अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है प्यारे दोस्तों की आपने चाहे भले ही किसी का दिल दुखाया हो किसी का अपमान किया हो या फिर किसी के साथ किसी भी प्रकार से कुछ भी गलत किया हो लेकिन उस गलत को करने के पीछे आपकी नियत अच्छी थी आपने जानबूज करने ही मजबूरी बस ऐसा किया था और इस बात के लिए आप अब तक पच्चतावा है प्यारे दोस्तों हम आपको बता दें कि आपको अपने द्वारा की गई गलतियों के लिए पच्चतावा करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है जीवन इसी प्रकार चलता है यहां कुछ भी एक जैसा नहीं है जहां जीवन में दुख है तो वहां सुख भी है दोनों एक साथ चलते हैं जहां जन्म है तो वह मृत्यू भी है यह तो एक चक्र है और कभी-कभी जीवन अंजाने में ऐसी परिस्थितियों का निर्मान कर देता है कि मजबूरी हो जाती है किसी के साथ नाइनसाफी करना गलत कारे करना लेकिन मन में यदी पच्चतावा है और उस गलती को सुधारने के लिए कुछ कार्य किये जा रहे हैं मन में भाव रखा जा रहा है तो वह गलती भीक शमा करने योग्य हो जाती है अब प्यारे मित्रों ध्यान से सुनो जो बातें अब आपको हम बताने जा रहे हैं आने वाले समय में आपके बड़े ही काम आने वाली और आपको बहुत भारी मुसीबतों से बचा सकती है ये मित्रों, ग्रहों की चाल क्या कह रही है और आपके जीवन में कौन सी विशेश परिस्थितियों का निर्मान हो रहा है इसी के साथ साथ कौन सी रथू बड़ी देवता है जिनकी पूरी कृपा और आशीरवाद आपके ऊपर आ चुकी है और उसका लाभ आप कैसे लिपाई के और सबसे महत्वपूर्ण बात एक शक्तिशाली उपाय जैसे आपको अवश्य ही अगले तीन दिनों में कर लेना चाहिए तब ही इन दो बड़े देवता की कृपा और आशीरवाद आपके ऊपर बना रहेगा और ना ही आपसे नाराज हो जाएगी हमें तो आपको पूरा देखना है बीच में छोड़ने की गलती बिलकुल भी मत करना वरना आपकी जिन्दगी में तबाही निश्चित है क्योंकि चाल भी आपके उपर पूरा और गहरा प्रभाव डालने वाली है तो ऐसे में जितनी सावधानी और सतरकता अपवर्तन गे उतनी ही जीवन में सुख और खुशियां प्राप्त करेंगे तो अब ध्यान से सुन अगले तीन दिनों में आपको एक ऐसी खबर मिली कि जिसे सुनने के बाद आपका मन प्रसन्न हो जाएगा क्योंकि इन दो दिव्य शक्तियों ने आपके उपर कृपा करती है आपके जीवन में खुशियों की अब शुरुआत हो चुकी है तीन दिनों में आपको एक ऐसी खबर मिलेगी जिसे सुनकर आपका मन जुम उठेगा और भविश्य के लिए आपके मन में नई उम्मीद है बदलने लगेंगे लेकिन प्रियमित्र हमेशा हाई के साथ बुराई तो रहती ही है तो जहां आपके जीवन में अच्छी घटनाएं घटनी शुरू हो जाएंगी वहीं आपके सचिव धोखे बास तयार हो जाएंगे और विधी आपको परेशान करने की पूरी कोशिश करेंगे तो अगले तीन दिनों में आप ही एक ऐसे व्यक्ती से सामना होगा एक ऐसे व्यक्ती से काम पड़ेगा तो आपको किसी बड़ी मुसीबत से बाहर निकालने में मदद तो करेगा लेकिन किसी ने किसी व्यक्ती से आपको एक बड़ा धोखा भी मिलेगा जहां एक तरफ आपकी मदद करने के लिए तयार है वहीं शत्रू भी आपके खिलाफ और आपको धोखे बाजी करके फंसाने की कोशिश कर रहे हैं इस इंसान के द्वारा दिया गया धोखा आपको बहुत दुखी कर देगा आपका मन विचलित हो जाएगा प्रियबंधू हम आपको बता दें कि यदि आप नजदी की भविश्य में यानि आठ से दस दिनों में किसी काम धंधा व्यापार की शुरुआत करने के बारे में सोच रही हैं कहीं पर पैसा लगाने के बारे में सोच रहे हैं तो अब भी आप रुख जाएं कहीं भी किसी भी प्रकार से यदि आप पैसे को इनवेस्ट करेंगे काम धंधा व्यापार में यदि अधिक पैसा लगाएंगे तो आपको निश्चित सौ परसेंट घाटा ही होगा आपका पैसा उलज ही जाएगा और ना ही आपको किसी को पैसा उधार देना है और ना ही अनावश्यक कारियों के लिए करजा लेना है दोनों ही परिस्थितियों आपके लिए खतरनाक होने वाली है और इसका कारण है सनी की बकरी चाल है जो 29 जून से होने जा रही है और पूरे 139 दिनों तक रहेगी अब आप खुद ही समझ गए कि जब कोई कहे अपनी चाल को एकदम से बदलता है शुरुवात के कुछ दिनों तक बहुत गहरा प्रभाव छोड़ता है तो उसका प्रभाव शुरुवात के कुछ दिनों में बहुत ही गहरा होता है फिर सब कुछ धीरे धीरे साधारण होने लगता है लेकिन शुरुआत में खुश मिलकर रहने की आवश्यक्ता होती है इसी के साथ साथ प्रिय मित्र आपको अपनी वानी पर भी पूर्ण रूप से नियंत्रन रखना होगा किसी के भी बीच में आपको नहीं बोलना है तो लोग आपस में विवाद कर रहे हैं चर्चा कर रही है आपको बस सुनना है बोलना नहीं है किसी की भी बातों में बीच में पढ़ेंगे तो आपके उपर आरोप लग जाएंगे आपका जगड़ा हो सकता है व्यर्थ के विवादों में आपको नहीं पढ़ना है किसी से नहीं करनी है, अनावश्यक चर्चाओं को आगे नहीं बढ़ाना है, बात जितनी हो सके उतनी कम से कम शब्दों में समाप्त करने की कोशिश करें। अब ऐसे में होगा यह है कि आप जब किसी से किसी प्रकार की चर्चा करने के लिए बैठेंगे, चाहे भले ही दोनों के बीच ही क्यों ना बैठे हों, तो लोग जान बूज कर कुछ ना कुछ ऐसी बात अवश्य बोलेंगे कि आपके मन को चोट पहुँचेगी, आपके पुर बहाव आपके कार्य पर, आपके जीवन पर भी पड़ेगा, तो आपके लिए हमारी सलाह यही है कि आप लोगों से उतनी ही बात करें, जितनी की आवश्यक्ता है, किसी से बहस हो, चाचा करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है, केवल और केवल अपने काम पर ध्यान देने की जरूरत है कि कि आपके जीवन में उन्नती तरक्की और इश्वर का सच्चा प्रेम और आशीरवाद भी तब ही आएगा, जब आप अपने काम में पूरा मन लगाएंगे और अपने कर्म को ही पूजा बना करके सच्चे मन के साथ उसे करेंगे, अब प्रिय मित्रों, आपका अगले तीन दिनों में उसमें कुछ न कुछ ऐसा अवश्य होगा, जिसे जानकर आपको खुशी होगी और उसका फैसला भी हो सकता है, और जो अपने लहू का वह आपके पक्ष में ही होगा, अगले तीन दिनों में कोई न कोई एक ऐसा धार्मिक कार्य भी होगा, इसमें आ किसी विशेश प्रकार के पूजा पाठ अनुष्ठान में आप अंशदान वगैरह भी कर सकते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो यह आपके लिए बहुत अच्छी खबर है। जितना आप भगवान से जुड़ेंगे और भगवान के पास जाएंगे। उतना ही आपको सुकून और सुख प्राप्त होगा और जब आपको यह मौका स्वयम भगवान दे रहे हैं तो आपको अवश्य ही इसमें शामिल हो जाना चाहिए। प्यारे दोस्तों हम आपको बता दें कि अभी आपके जीवन में जो परिस्थितियां हैं थोड़ी उत्तल पुथल भरी है और कुछ चीजें आपके नियंतरण से पूरी तरह से बाहर हैं। आप चाहकर भी उन चीजों को अपने नियंतरण में कर नहीं पा रहे हैं तो ऐसे में जब आपको किसी धार्मिक अनुष्ठान में पूजा पाठ में भाग लेने का मौका मिल रहा है कि यह असल में ईश्वर के द्वारा दिया जाने वाला एक बड़ा संगीत है। इशारा है कि उन्होंने आपकी मुराद सुन ली है। अब आपकी इच्छा पूरी करने वाली है। आपको वह मिलने वाला है जिसके लिए कि आप लंबे समय से ही परेशान थे, तड़प रहे थे। अब प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बहुत जरूरी कार्य है। जो करना है और वह कार्य है कि हमेशा सकारात्मक रहना है। आपके जीवन में चाहे कितना ही गलत हो रहा हो, चाहे कितनी ही नकारात्मक परिस्थिती हो, लेकिन आपको अपने मन में सकारात्मक भाव रखना है और यह आप कैसे करेंगे। यह आप करेंगे। इश्वर की भक एक बार कम से कम का मंदिर अवश्य को आया करें। याद रखें कि मंदिर में सकारात्मक उर्जा इतनी अधिक होती है कि यदि आप सच्चे भाव को लेकर मंदिर में जाते हैं तो आप दिन भर की थकान और इशानी और मानसिक पीड़ा है। एक क्षण में समाप्थ हो जाती हैं और वहां से आप भरपूर सकारात्मक उर्जा लेकर आते हैं। अब प्यारे दोस्तों, यहाँ पर एक जरूरी बात है जो आपको ध्यान देने योग्य है कि इस समय आपको थोड़ा स्वास्थे के लिए भी सतर्क रहने की आवश्यक्ता है। आपको पेट और कमर दर्द और कमर के निचले हिस्से में तकलीफ में रह सकती है। सिरदर्द, मानसिक ठकान और लगातार चिड़चिड़ापन भी आपके स्वभाव में बना रह सकता है। तो कहने का मतलब यह है कि आप जितनी सकारात्मक रहेंगे, जितना अपने दिमाग को ठंडा रखेंगे, उतनी ही आप तरक्की करेंगे और भगवान की भी बहुत अधिक प्रिये रहेंगे। अब प्यारे दोस्तों, यहां पर हम आपको बता दें कि आपको पानी बहुत पीना है और योग प्राणायाम को अपने जीवन में शामिल करना है और थोड़ी बहुत आपको कसरत भी करनी है क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपकी राशिके जातकों की। यह एक बड़ी समस्या है कि आप जब अपने कामकाज में लिप्त हो जाती है तो सब कुछ भूल जाते हैं। अपने शरीर के बारे में भी नहीं सोचते हैं खान-पान के बारे में, भूल जाती हैं और इस वजह से स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याएं आपके जीवन में श कार्य करनी है और कौन सी कार्यों से बचना है। अब प्यारे दोस्तों हम आपको बता रहे हैं उन व्यक्तियों के बारे में जो आपके जीवन में अगले तीन दिनों में प्रवेश करने वाली हैं तो सौ वर्ष का यह जो समय चल रहा है। इस समय कुछ ऐसी चीज परिस्थ चीज़तियों का निर्मान होता है कि कुछ विशेश श्क्तिया आपकी राश्य के जातकों की ओर आकर्शित होती है। लेकिन आप उनके बारे में कोई भनक तक नहीं लगती है। क्योकि इसके बारे में आपको बताने वाला कोई है ही नहीं। प्यारे दोस्तों हमेशा अधार पर दिव्य शक्तियों का प्रभाव जीवन पर बनता और कम होता रहता है। अब ऐसे में यदि आप इन व्यक्तियों के प्रभाव को समझना सीख जाएं और इंद्रियों को प्रसन्न कर दें तो आपके जीवन से सारे दुख अपने आप ही समाप्त होने लगेंगे। तो ध्यान से सुने। इस समय जो ग्रह गोचर है उसके हिसाब से आपके जीवन में स शीरवाद दें कि अब प्रियमित्र आपको यह समझना जरूरी है कि माता अनपूर्णा क्यों है और क्यों वह आपके जीवन में आना चाहती है। आपके जीवन से दुख दर्द को दूर करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि माता अनपूर्णा और कोई न और पर स्वस्थ और शक्तिशाली हो जाता है, सकारात्मक उर्जा से भर जाता है, अब प्यारे दोस्तों, ध्यान से सुनों, कि माता अन्पूर्णा का पास आपके घर में कहां होता है, तो आपका जो रसोई घर है, उसमें माता अन्पूर्णा का वास होता है, और माता अन्प पूर्णा केवल और केवल आप से यह चाहती हैं कि अगले तीन से साथ दिनों तक आप लगातार अपने घर की रसोई घर में उनके नाम से एक गाय के घी का दीपक जलाएं, वह मित्रों, और अपने घर के जो रसोई घर है, उसकी उत्तरी दीवाल से चिपका करकर आप इस दी रखें और उस अन्य के उपर आप इस दीपक को रखें, आप चाहे तो गेहूं का आटा भी रख सकते हैं, और उस आटे के उपर आप इस दीपक को रखें, और जब आपका दीपक शांत हो जाए, तो जो आटा अपनी कठोर बट रखा है, उस आटे को आप किसी को दान में दे सकते हैं या गाय को खिला सकते हैं। आप चाहे तो उस आटे से एक रोटी बनाएं और उस रोटी को आप गाय को खिला दे। बस इतना सरकारी आपको अगले सात दिनों तक करना होगा। इसी के साथ-साथ प्यारे दोस्तों दूसरे दिन भी सकती है। धन्वंत्री याद रखना कि जहां माता अनपूर्णा जाती हैं तो उनके पीछे-पीछे भगवान धन्वंत्री भी अवश्य ही चलते हैं क्योंकि यह बहुत ही आवश्यक है और शास्त्र अनुसार है। जिस घर में माता अन्नपूर्णा होंगे, वहां किसी भी प्रकार का रोग, किसी भी प्रकार की नकारात्मक उर्जा नहीं रहनी चाहिए, और यह कार्य भगवान धनवंत्री का है, धनवंत्री असल में देवी देवताओं के वैद्य हैं, और उन्ही के हाथ में अमरित कलश है, तो आप समझे कि वह कितने शक्तिशाली है, तो अब जब यह दोनों दिव्य शक्तियां आपके घर में प्रवेश करेगी, तो आपके जीवन में चमतकार होने शुरू हो जाएंगे, याद रखें, प्यारे दोस्तों की आपने कहावत तो सुनी ही होगी, कि पहला सुख है निर्मलकाया दूजा, सुख घर में माया, या तो जब यह दोनों शिव शक्ति आपके जीवन में आएगी, तो पहला सुख मिलेगा, आपको यानि कि निर्मलकाया और निर्मलकाया का मतलब यह नहीं, कि कोई भी रोक नहीं है, शरीर में निर्मलकाया का मतलब यह है, कि आपकी सकारात्मक उर्जा भी चरम सीमा पर हो, कि आप जो चाहेंगे वह आपकी ओर आकरशित होगा आप जिससे भी जो कुछ भी कह देंगे वह आपकी बात मानेगा और आपके शत्रू आपके सामने खड़े नहीं रह पाएंगे अब आपको यही चाहिए कि आप इन दोनों दिव्य शक्तियों की कृपा जीवन भर प्राप्त करते रहें तो हम तो आपसे केवल यही कहेंगे कि आप ना केवल साथ दिनों तक बलकि जीवन भर अपने रसोई घर में रात्रि के समय जब खाने पीने का काम समाप्त हो जाए साफ सफाई दीपक माता अनपूर्णा के नाम से अवश्य ही चलाते रहें तो जीवन भर आपको इनकी कृपा प्राप्त होती रहेगी और आपकी सकारात्मक उर्जा बढ़ती चली जाएगी मित्रों, कई लोगों के जीवन में यह उपाय करवाया है और उनके जीवन में पड़ी ही चमतकारी परिणाम आए है कुछ लोगों ने तो इतना तक कहा है कि गुरुजी पहले जहां हर काम में हमें फलता मिलती थी वहां स्थिती ऐसी हो गई है कि हमारा पूछा ही नहीं, छोडता है मिट्टी को भी हाथ लगा देते हैं तो वह सोना बन जाती है बड़ी बड़ी उच्च अधिकारियों से और उच्च वर्ग के लोगों से हमारी पेट हो गई है यह सब क्या है? यही सब भगवान की ही तो कृपा है और जिस पर माता अनपूर्णा की कृपा है उस पर तो भगवान भोले नाथ की भी कृपा होगी क्योंकि वे तो स्वयम माता पारवती के साथ ही चलते है असल में यह एक बहुत बड़ी क्रिया है लेकिन इसे समझ पाना सब के बस की बात नहीं है लोग इसके बारे में जानते तक नहीं है लेकिन हम आपको बता दें कि इस विशेश योग और इस विशेश समय के बारे में जो बाते हमने आपको बताई है इस शास्त्रों में लिखी है शिव पुरान में लिखी है और यहां तक की लाल किताब में भी इसके बारे में विशेश व्याख्यान देखने को मिलती है लेकिन लोग बिना पढ़े आधा अधूरा ग्यान देते हैं इसलिए कभी भी सही बातें आप लोगों तक नहीं पहुँच पाती हैं तो प्रिये बंधुओं अब जो बातें हमने आपको बताई हैं उमीद करते हैं कि आप इन बातों को अपने जीवन में अवश्य उतारेंगे और अपने जीवन की हर एक दुख तकलीफ को खुद ही समाप्त कर देंगे प्यारे दोस्तों, आज हम माता अन्नपूर्णा, माता लक्ष्मी और भगवान श्री विष्णुजी के आशीरवाद से अगले 24 घंटे के जीवन का पूर्वानुमान सांझा करने जा रहे हैं सबसे पहले तो यह जान लें कि जीवन में किसी भी चुनोती का सामना करने के लिए हमें हमेशा सकारात्मक दृष्टिकोन अपनाना चाहिए जब भी हम भगवान के चरणों में श्रद्धा से प्रार्थना करते हैं तो हमें आशीरवाद स्वरूप, आत्म विश्वास और सशक्तिकरण प्राप्त होता है आपके जीवन में आज का दिन बहुत ही शुब और आनंद मैं रहने वाला है माता अनपूर्णा के आशीरवाद से आपके घर में धन धाननी की कोई कमी नहीं होगी आप जो भी कारे हाथ में लेंगे उसमें सफलता प्राप्त होगी आपका परिवार एक जुट रहेगा और सभी सदस्य एक दूसरे का सहयोग करेंगे माता लक्ष्मी का नाम लेते ही हमें यह समझ में आता है कि वह हमें धन और सम्रिध्धि प्रदान करती है उनकी कृपा से आपके आर्थिक मामलों में सुधार होगा और आपको नए अवसर मिलेंगे व्यापार में लगे हुए लोगों के लिए आज का दिन नए अनुबंध और साजहदारी के लिए अत्यंत लाभ दायक है आपके व्यापार में व्रिध्ध होगी और नए ग्राहक जुडेंगे नौकरी में लगे हुए लोगों के लिए भी यह दिन विशेश है आपके वरिष्ट आपके काम की सराहना करेंगे और प्रमोशन के अवसर भी मिल सकते हैं अब बात करें स्वास्थ की तो भगवान श्री विश्णुजी का आशीरवाद आपके साथ है उनके नाम का स्मरण करते ही आपके अंदर सकारात्मक उर्जा का संचार होगा आपका स्वास्थ उत्तम रहेगा और यदि कोई पुरानी बीमारी से पीडित है तो उसमें भी सुधार दिखाई देगा नियमित रूप से भगवान का ध्यान और योग करने से मानसिक शान्ती और शारिरिक स्वास्थे में व्रिध्य होगी हमारे जीवन में कई बार समस्याएं आती हैं लेकिन प्यारे दोस्तों हमें यह समझना होगा कि समस्याएं हमारे आत्म विश्वास और सहन शक्ती को मजबूत करने का माध्यम होती है भगवान श्री कृष्ण कहते हैं मनुष्य को अपने कर्म पर विश्वास करना चाहिए और परिणाम की चिंता नहीं करनी चाहिए यह संदेश हमें सिखाता है कि हम अपने कार्य में सच्चे रहें और इमानदारी से महनत करें बाकी सब कुछ भगवान पर छोड़ दें माता अनपूर्ण का स्मरण करते रहें और अपने परिवार के साथ भोजन का आदान प्रदान करें इससे परिवार में प्रेम और सम्रिध्धि बनी रहती है माता लक्ष्मी की आराधना से आर्थिक क्षेत्र में सफलता प्राप्थ होती है और भगवान श्री विश्नु की पूजा से मन को शान्ती और सुकून मिलता है अंत में प्यारे दोस्तों याद रखें कि जीवन में कठिनाईयां और संगर्ष आते रहते हैं लेकिन यदि हम सकारात्मक सोच और भगवान के प्रती अटूट विश्वास बनाए रखें तो कोई भी बाधा हमें रोक नहीं सकती इस प्रकार माता अन्पूर्णा, माता लक्ष्मी और भगवान श्री विश्नु जी के आशीरवाद से आपके अगले 24 घंटे, सुखमय और सफलता पूर्ण होंगे आप सभी को धेर सारी शुब कामनाए धन्यवाद